हेलो दोस्तों, स्वागत है जी के भाई yogesh sir channel में आपका। दोस्तों, आज मैं जो वीडियो लेकर आया हूँ इसमें आज हम भूगोल के बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने आज जा रहे हैं। जैसे जो क्वेश्चन रिलेटेड होते हैं एग्जाम से, वो सभी क्वेश्चन हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो आइए दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आती है लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें चैनल को, GK by yogesh sir channel. First question देखते हैं, उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है तो नहीं है वो पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट है, वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र प्रदेश एक अलग राज्य बना तब उसकी राजधानी थी कुरनूल। सबसे अधिक जिले हैं उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार दक्षिणी राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में से सबसे अधिक भारतीय राज्यों के साथ सीमावर्ती है आंध्र प्रदेश और कर्नाटक। तेलंगाना राज्य की सीमा बनाता है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। मणिपुर की राजधानी इम्फाल है और गुजरात की राजधानी गांधीनगर। राजस्थान की राजधानी है जयपुर। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। नेक्स्ट है, भारत के उनतीसवें राज्य तेलंगाना की राजधानी क्या है? हैदराबाद। और दोस्तों एक बात मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, इसकी राजधानी हमेशा ही हैदराबाद रहेगी, क्योंकि आंध्र प्रदेश की राजधानी 2024 में चेंज हो जाएगी, जो नई राजधानी बनेगी अमरावती। मिजोरम की राजधानी है वर्तमान में आइजोल। नेक्स्ट है, चंडीगढ़, भुवनेश्वर, बेंगलोर एवं गांधीनगर में से सुनियोजित राजधानी नगर नहीं है तो नहीं है बेंगलोर। भारत में केंद्र शासित प्रदेश जो हैं वो टोटल कितने हैं? सात। भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य है दिल्ली। नेक्स्ट है, भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप। पांडुचेरी का क्षेत्र पाया जाता है तमिलनाडु, केरल एवं आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है, त्रिपुरा, दमन दीव, लक्षद्वीप एवं पांडुचेरी में से केंद्र शासित प्रदेश नहीं है तो वो नहीं है दोस्तों त्रिपुरा। नेक्स्ट है, दमन और दीव के बारे में सत्य कथन क्या है? दमन और दीव के बीच खंभात की खाड़ी है और इसकी राजधानी दमन है। सिलवासा राजधानी किसकी है? तो दादर और नगर हवेली की। भारत में केंद्र शासित प्रदेश हैं जो सात हैं, दिल्ली, चंडीगढ़, लक्षद्वीप, दादर एवं नगर हवेली, पांडुचेरी, अंडमान निकोबार और दमन और दीव।
नेक्स्ट है, यह पीले वर्ण के तिर्यक नेत्र, उठी हुई कपोल अस्थि, छुटपुट केश और मध्यम ऊंचाई वाले व्यक्ति होते हैं। इनका संदर्भ है मंगोलाइड जनों से, मंगोलाइड जनों से, लोगों से। उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्रों में प्रजातीय समूह पाया जाता है तो उनको कहते हैं मंगो मंडोलाइड मंडोलाइड। प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड प्रजाति से संबंधित भारतीय जनजाति है संथाल। राज्य जिसमें जनजातीय समुदाय की पहचान नहीं की गई है वह है हरियाणा। वह जनजाति जो दिवाली को शोक के त्यौहार के रूप में मनाती है तो वो जनजाति है थारू। ये जनजाति उत्तराखंड में पाई जाती है। थारू लोगों का निवास है उत्तर प्रदेश, जो अभी उत्तराखंड में पहुँच गया है क्योंकि यूपी का जो विभाजन हुआ था तो थारू जो जनजाति थी पहुँच गई कहाँ पे? उत्तराखंड। संथाल निवासी हैं पूर्वी भारत के और ऋतु प्रवास क्रिया करते हैं भूटिया। नेक्स्ट है बोडो निवासी हैं गारो पहाड़ी के। गारो जनजाति है मेघालय, असम और मिजोरम में। खासी एवं गारो भाषा बोलने वाली जनसंख्या पाई जाती है मेघालय, असम और मिजोरम राज्यों में। चेंचू, लेपचा, डफला और डोफर जनजातियों में से केरल में पाई जाने वाली जनजाति है चेंचू। भारत की सबसे बड़ी जनजाति भील जनजाति है। टोडा एक जनजाति है जो निवास करती है नीलगिरी की पहाड़ियों पर। एक जनजाति जो सरहुल त्यौहार मनाती है उसे कहते हैं मुंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति है जौनसारी। मिजोरम में बस्ती संस्रूप मुख्यतः कटकों के साथ साथ रेखीय प्रतिरूप का भी है तो वो होती है घटिया। जो घाटियाँ होती हैं कटकों की अपेक्षा ठंडी होती हैं। भील जनजाति पाई जाती है महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान और एमपी। बहुपतित्व की प्रथा मनाई जाती है जौनसारी, टोडा, खस, कोटा, बोटा, तिवान, इरावा और नायर जनजातियों के द्वारा। नेक्स्ट है सहरिया जनजाति जो हाल ही में चर्चा में है, वो निवास कहाँ करती है? वो करती है राजस्थान।
भारत में जनजातियों के निर्धारण का आधार है सांस्कृतिक विशेषीकरण और विभिन्न आवास। भारत के चागपा समुदाय के संदर्भ में सही कथन है, वे अच्छे किस्म का ऊन देने वाली पश्मीना बकरी बकरियों को पालते हैं। चागपा। लोहासुर को अपने देवता मानते हैं कौन? अगरिया जनजाति के लोग, अगरिया जनजाति। सोमपेन जनजाति पाई जाती है निकोबार द्वीप समूह में। केंद्र शासित प्रदेशों में से और जनजाति के लोग रहते हैं अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। जारवा जनजाति के लोग जो हाल में चर्चा में रहे, निवासी हैं अंडमान निकोबार के। भारत के सर्वाधिक आग जनजाति है जारवा। मंगानियार के नाम से जाना जाने वाले लोगों का समुदाय है पश्चिम उत्तर भारत में अपनी संगीन परंपरा के लिए विख्यात। झूमिंग करते हैं खासी जनजाति के लोग। भारतीय उपमहाद्वीपों में बोले जाने वाली भाषा में बोलने वालों की सर्वाधिक संख्या के आधार पर हिंदी के बाद नंबर आता है बांग्ला भाषा का। आस्ट्रिक समूह की भाषा है खासी। भारत का सबसे बड़ा भाषाई समूह है इंडो आर्यन। गंगा नदी उदाहरण है पूर्ववर्ती अपवाह का। बांग्लादेश में गंगा नदी को पुकारा जाता है पद्मा के नाम से। सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियाँ हैं गंगा और ब्रह्मपुत्र। गंगा की जलोढ़ मृदा की गहराई भूमि सतह के नीचे लगभग 6000 मीटर तक होती है। सत्य कथन है देवप्रयाग, अलकनंदा और भागीरथी नदियों के संगम पर स्थित। रुद्रप्रयाग, अलकनंदा, मंदाकिनी नदी के संगम पर स्थित हैं। अलकनंदा नदी पतिनाथ से बहती है, इसे सतोपंथ भी कहा जाता है। अलकनंदा तथा भागीरथी का संगम होता है देवप्रयाग में, और देवप्रयाग हमारा पड़ता है उत्तराखंड के हरिद्वार में। मंदाकिनी नदी जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी संबंधित है अलकनंदा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है मंदाकिनी नदी। वह नदी का तट जिस पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है वो है अलकनंदा। भारत की सबसे बड़ी वह नदी है गंगा। भागीरथी नदी निकलती है गोमुख से। गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी है जिसका उद्गम मैदान से है गोमती।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेतवा, चंबल, केन, रामगंगा नदियों में से यमुना की सहायक नदी नहीं है रामगंगा। यमुना नदी का उद्गम स्थान है बंदरपूंछ चोटी से, यानी कि यमुनोत्री। बेतवा नदी मिलती है यमुना से। गंगा की वह सहायक नदी जो उत्तर वाहिनी है वो है सोन नदी। गंगा नदी में बाएं से नहीं मिलती है सोन नदी। यमुना और सोन के मध्य जल द्विभाजक का कार्य करने वाली श्रेणी है कैमूर श्रेणी। तिब्बत में उत्पत्ति पाने वाली ब्रह्मपुत्र, इरावती, मेकांग नदियां अपने ऊपरी पौधों में संकलन और समानांतर पर्वत श्रेणियों से होकर प्रवाहित होती हैं और इन नदियों में ब्रह्मपुत्र भारत में प्रविष्ट होने से ठीक पहले अपने प्रवाह में यू टर्न लेती है। यह यू टर्न बनता है भू वैज्ञानिक की तरुण हिमालय के अक्षांशीय नमन के कारण। भारत में यरलुंग जंगबो नदी को जाना जाता है ब्रह्मपुत्र नाम से, ब्रह्मपुत्र के नाम से। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत है वह है ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु नदी। अरुणाचल प्रदेश से होकर बहने वाली नदियां हैं रोहित और सुबनसिरी। मानस नदी सहायक नदी है ब्रह्मपुत्र की। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में जानी जाती है सांगपो नदी के नाम से। ब्रह्मपुत्र नदी का बहाव क्षेत्र है तिब्बत, बांग्लादेश और भारत। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी हैं दिबांग, कमेंग और लोहित। वह नदियां जिनका स्रोत बिंदु लगभग एक ही है, ब्रह्मपुत्र और सिंधु। नर्मदा नदी पश्चिम की ओर बहती है, जबकि अधिकांश अन्य प्रायद्वीपों की बड़ी नदियां पूर्व की ओर बहती हैं, क्योंकि यह एक रिफ्ट घाटी में स्थित है। नर्मदा घाटी चीन पर्वत श्रृंखला के बीच स्थित है, वह है विंध्य और सतपुड़ा। भारत की पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां जो डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, नर्मदा, ताप्ती और पेरियार। कृष्णा, गोदावरी, ताप्ती, कावेरी नदियों में से वह नदी जो डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, नर्मदा, ताप्ती और पेरियार। अमरकंटक से उद्गम होता है नर्मदा नदी का। नर्मदा घाटी उदाहरण है भ्रंश घाटी का। रिफ्ट घाटी का भ्रंश द्रोणी से होकर बहने वाली नदी है नर्मदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी वाहिनी नदियों में से दो पर्वत श्रेणियों के बीच बहने वाली नदी है नर्मदा। तवा नदी किसकी सहायक नदी है? तो यह है नर्मदा की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोदावरी, ताप्ती, कृष्णा, महानदी में से अरब सागर में गिरने वाली नदी है ताप्ती। वह नदी जो तीन बार दो धाराओं में विभक्त हो जाती है और कुछ मील आगे जाकर पुनः फिर मिल जाती है, श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्रम और श्रीरंगम द्वीपों का निर्माण करती है, तो वो नदी है कावेरी। कौन सी है? कावेरी। कावेरी नदी का उद्गम स्थान है ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से। नेक्स्ट है, कावेरी नदी किन राज्यों से होकर गुजरती है? कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। दक्षिण की गंगा कहा जाता है कावेरी नदी को। कृष्णा नदी जल विवाद है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच। वह नदी जिनको जोड़ने का कार्य किया गया है गोदावरी और कृष्णा। गोदावरी, कावेरी, ताप्ती एवं महानदी में से वह नदी जो एस्चुरी बनाती है वो है नर्मदा और ताप्ती। गोदावरी, महानदी, नर्मदा, ताप्ती नदियों की लंबाई के अवरोही क्रम में सही अनुक्रम है गोदावरी, नर्मदा, महानदी और ताप्ती। प्रायद्वीपीय भारत में पूर्व दिशा में बहने वाली नदियाँ का उत्तर दक्षिण का सही क्रम है स्वर्णरेखा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी और वेंगाई। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।